हेलो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी website by using mernstack and React Router version 6। अगर मैं MongoDB में डेटाबेस में जाता हूँ तो यहाँ पे हमारे पास 6 आइटम्स हैं। It means ये सारी आइटम्स जो है वो डायरेक्टली MongoDB database से आ रही है। Let me quickly walk you through the website. तो इस वेबसाइट में हम क्या क्या कर सकते हैं, हमारे पास क्या क्या ऑपरेशंस हैं। सबसे पहले हम किसी भी आइटम को डिलीट कर सकते हैं। तो अब अगर मैं इसको डिलीट करता हूँ तो ये आइटम यहाँ से चली गई और MongoDB में जाकर आप आपको रिफ्रेश करते हो तो आप देखोगे कि यहाँ पे पहले 6 आइटम्स थी और अब यहाँ पे हमारे पास जो है सिर्फ 5 आइटम्स रह जाएंगी। You can see that. Okay, उसके बाद अगर मैं इस आइटम पे जाता हूँ और इसको अपडेट करता हूँ तो let's say इसका प्राइस जो पहले 44 था और अब इसका प्राइस 54 हो गया। मैंने इसको सबमिट कर दिया। तो मैं वापस आके इसको होम पेज पे देखूंगा तो इसका प्राइस अपडेटेड मिलेगा। इसके बाद नए आइटम्स भी ऐड कर सकता हूँ। टाइटल, प्राइस let's say 34 और एक इमेज का URL paste कर देना है एंड सबमिट कर देना है। उसके बाद जब आप होम पेज पे जाओगे तो आप देखोगे कि आपका जो न्यूली एडेड प्रोडक्ट है वो यहाँ पे आपको दिख रहा है। यहाँ पे नेविगेशन बार भी बनाया है। ये हमारा होम पेज है। जब ये एक्टिव होता है तो इसका कलर ब्लू रहता है और जब मैं ऐड न्यू पे क्लिक करता हूँ तो ऐड न्यू का कलर ब्लू हो जाता है। और आप देखोगे कि जब मैं ऐड न्यू करता हूँ तो यहाँ पे हमें न्यू शू डिटेल्स दिखता है, लेकिन जब मैं किसी शू को अपडेट करता हूँ तो मुझे यहाँ पे अपडेट शू डिटेल्स दिखता है। तो ये हमने अचीव किया है react राउटर वर्जन 6 का यूज करके। तो let's see how to build it, we will build it together. Okay guys, so अब मैंने शूज mern नाम का एक फोल्डर अपने VS Code में ओपन कर लिया है और उस फोल्डर के अंदर मैंने दो और फोल्डर क्रिएट किए हैं, एक Backend के लिए और एक frontend के लिए। सबसे पहले हम साइड अपने प्रोजेक्ट की बनाएंगे। उसके लिए मैं एक नया टर्मिनल ओपन कर लेता हूं और मैं नेविगेट कर लूंगा अपने Backend फोल्डर में। ठीक है, Backend फोल्डर के अंदर जाकर सबसे पहले मैं यहाँ पे कमांड चलाऊंगा npm init -y। ये कमांड क्या करती है, this command will create a package.json file। ठीक है, अब ये फाइल क्रिएट होने के बाद हम क्या कर सकते हैं, ये फाइल क्रिएट होने के बाद हम अपने Backend की जो जो डिपेंडेंसीज हम यूज करने वाले हैं अपने प्रोजेक्ट में वो हम यहाँ पे जो है इंस्टॉल करेंगे। इसके लिए हम करेंगे npm i express mongo chorus और एंटर प्रेस कर देंगे। अब let's wait for some time. Okay, अब हमारी डिपेंडेंसी हो चुकी है। इसके अलावा हमें एक डिपेंडेंसी भी चाहिए, इसलिए हम डालते हैं -d nodemon, press enter. ठीक है, nodemon भी इंस्टॉल हो गया। nodemon वो code चेंजेस को वॉच करता रहता है और सर्वर को रिस्टार्ट कर देता है जब भी इसको न्यू code चेंजेस मिलते हैं। ठीक है, अब अपनी डिपेंडेंसी इंस्टॉल हो गई है। नेक्स्ट हम एक server.js file create करेंगे जिसमें हम अपना express सर्वर लिखने वाले हैं। और यहाँ पे express सर्वर का code लिखने से पहले मैं package.json में जाके एक स्क्रिप्ट लिख देते हैं जिसका नाम होगा स्टार्ट, और nodemon server.js। ठीक है, अब हम package.json को क्लोज कर सकते हैं और server.json के अंदर मैं सबसे पहले रिक्वायर करूंगा express को, उसके लिए require underscore express और हमें चाहिए CORS, require underscore CORS। By the way, in dependencies को ऐसे रिक्वायर करने के लिए मैं एक स्निपेट यूज कर रहा हूँ। मैं एक जो सॉरी not snippet, एक VS code की एक्सटेंशन आती है mern snippets, ये यूज कर रहा हूँ। ठीक है, इसके अंदर आप जो है like this require mongoose and require express ये सब कर सकते हो। इसमें और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, so you can check them out. ठीक है, उसके बाद एक ऐप क्रिएट करेंगे by calling the express as a function और यहाँ पे हम दो मिडलवेयर यूज करने वाले हैं। One would be express.json। ये आपकी जितनी भी API request होंगी उनके अंदर जो json होगी उनको हैंडल करेगा, और एक मैं यूज करने वाला हूँ middleware CORS। This will take care of the CORS errors in the browser. ठीक है, इसके बिना ब्राउजर में बहुत सारे CORS errors देखने को मिलेंगे, सो टू अवॉइड that हम ये यूज कर रहे हैं। ठीक है, अब हमारे ये मिडलवेयर हो गए। अब हम एक किसी भी पोर्ट पे अपना सर्वर रन कर सकते हैं। मैं यहाँ पे 5000 पे रन कर रहा हूँ और ये कॉल बैक भी लेता है जिसमें आप लिख सकते हो server is running on port 5000। ठीक है, इसको सेव कर दिया। अब अपने सर्वर को स्टार्ट करने वाला हूँ, उसके लिए मैं लिखूंगा npm start। आप देख सकते हो server is running on port 5000। Next हमें एक डेटाबेस चाहिए, उसके लिए मैं एक फाइल क्रिएट करूंगा mongodb.js। अब हमने फाइल तो क्रिएट कर ली, लेकिन हमें एक एक्चुअल MongoDB database भी चाहिए। उसके लिए हम क्रिएट करेंगे एक नया MongoDB Atlas database. So guys, MongoDB database create करना बहुत ही आसान है। इसके लिए जस्ट MongoDB Atlas search करना है और पहले लिंक पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आप साइन इन या साइन अप करके आप ये स्क्रीन देख पाओगे। उसके बाद हमें क्लिक करना है बिल्ड अ डेटाबेस। अब हमारे पास यहाँ पे तीन तरह के डेटाबेस हैं, बट हमें शेयर्ड और फ्री वाला डेटाबेस चाहिए because हम ये अपने development पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं और हम इसके लिए कुछ भी पे नहीं करना चाहते। तो we will create a free database. Create पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे डिफ़ॉल्ट सेटिंग सेलेक्टेड रहती है, शेयर्ड हमने सेलेक्ट किया है, AWS is our cloud provider. उसके बाद जो रीजन है वो हम मुंबई सेलेक्ट कर लेंगे, क्रिएट क्लस्टर पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद ये आपसे यूज़र नेम और पासवर्ड मांगेगा। मैं यहाँ पे coding डॉक्टर डाल रहा हूँ और ये जो पासवर्ड है इसको आप ऑटो जनरेट कर सकते हो या फिर खुद से टाइप कर सकते हो। मैं यहाँ पे ऑटो जनरेट कर रहा हूँ। इस पासवर्ड को कॉपी करके आप कहीं पे सेव कर लीजिए, क्योंकि ये पासवर्ड की ज़रूरत पड़ती है जब हम अपने frontend से इस डेटाबेस को कनेक्ट करेंगे, उस टाइम पे इस पासवर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट यूज़र कर देना है और यहाँ add my current IP address, ठीक है, finish and close, go to database. अब यहाँ पे आप देखोगे आपको यहाँ पे अपना डेटाबेस दिखना शुरू हो जाएगा और ये जो क्लस्टर है वो अभी क्रिएट हो रहा है, ये थोड़ा टाइम लेता है, तो जब तक ये क्रिएट हो रहा है हम कनेक्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शन आते हैं, लेकिन हम यहाँ पे सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हमें अपना MongoDB अपनी एप्लीकेशन से कनेक्ट करना है। तो हम क्लिक करेंगे कनेक्ट your application. उसके बाद आपको एक स्ट्रिंग मिल जाएगी। ये स्ट्रिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप कॉपी करके और कहीं ना कहीं सेव कर लीजिए, क्योंकि इस स्ट्रिंग का यूज़ भी तभी होता है जब हम अपने frontend से MongoDB database को कनेक्ट करेंगे। ठीक है, इसको सेव करने के बाद हम इसको क्लोज कर सकते हैं। अब आप देखोगे कि अगर आप क्लिक करते हो ब्राउज कलेक्शंस, तो ये आपको दिखाएगा आपके जितने भी कलेक्शंस है, आपके जितने भी रिकॉर्ड्स आपने आज तक बनाए हैं, आपका जो डेटा है वो आपको यहाँ पे दिखता है। पर जैसा कि आपने देखा कि हमने अभी तक कोई भी डेटा सेव नहीं करवाया है, तो यहाँ पे ये दिखा रहा है डेटाबेस 0 कलेक्शन 0। ये यहाँ पे डेटा शो करना शुरू कर देगा जब हम एक्चुअल में frontend से कुछ डेटा क्रिएट करेंगे। Let's go to the VS Code for that. Database create हो चुका है। कनेक्ट करने के लिए मैं सबसे पहले रिक्वायर करूंगा mongoose को और एक मेथड बनाने वाला हूं जिसका नाम होगा कनेक्ट डीबी और यहाँ पे हम लिख देंगे mongoose.connect। इसको एक स्ट्रिंग चाहिए होती है और ये स्ट्रिंग जो हमने MongoDB database create करते टाइम जो हमने सेव करी थी वो स्ट्रिंग हमें यहाँ पे पास करवाना। मैं यहाँ पे अपना यूजर नेम डाल दूंगा और जो पासवर्ड हमने ऑटो जनरेट किया था या फिर आपने जो टाइप किया था, जो भी आपका पासवर्ड है वो आप यहाँ पे डाल सकते हो। ठीक है, उसके बाद ये जो स्लैश है इसके बाद हम अपने डेटाबेस का नाम दे सकते हैं। यहाँ पे मैं देने वाला हूँ shoe DB। Okay, let's save it. इसके बाद ये जो कनेक्ट मेथड है ये इस स्ट्रिंग के साथ साथ कुछ और कॉन्फ़िगरेशन भी ले सकता है। तो अब हमने यहाँ पे कुछ कॉन्फ़िगरेशन पास करवा दी है। These configurations help MongoDB to work properly और ये एक प्रॉमिस भी रिटर्न करता है। अगर कनेक्शन सक्सेसफुल होता है तो ये प्रिंट कर देगा DB is connected, otherwise error print होगा और हम यहाँ को इससे इस मेथड को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। तो अब हम इस फाइल को क्लोज कर सकते हैं। server.js file में हम इस newly created method connect DB को रिक्वायर कर लेंगे और इस मेथड को हम कॉल करवाएंगे। Save it. अब देखोगे कि आपका server is running on 5000 and DB is also connected. ठीक है, नेक्स्ट हम Backend फोल्डर के अंदर जो है एक फाइल क्रिएट करेंगे मॉडल्स के लिए, क्योंकि हम इस प्रोजेक्ट के अंदर MVC pattern को फॉलो कर रहे हैं। MVC stands for model view and controller.
और हमें इसके अलावा एक और फोल्डर चाहिए जिसका नाम होगा routes. So we have controllers, we have models and we have routes, and for view हमारे पास जो है ये frontend वाला फोल्डर, इसको व्यू कहते हैं। ठीक है, अब सबसे पहले एक मॉडल क्रिएट करते हैं जिसका नाम होगा shoe model.js। और मॉडल क्रिएट करने के लिए सबसे पहले मैं रिक्वायर करूंगा mongoose को, और उसके बाद हम जो है एक स्कीमा क्रिएट कर लेंगे। मैं क्विकली शू स्कीमा क्रिएट कर देता हूँ। ठीक है, तो अब हमारा जो शू स्कीमा और जो शू मॉडल है वो क्रिएट हो चुका है। इसके अंदर सबसे पहले एक टाइटल प्रॉपर्टी है जो जिसका टाइप स्ट्रिंग होगा और रिक्वायर्ड है, और हम इसको ट्रिम भी कर रहे हैं। Then we have the price, its type is also string and it's required, and then for image also we have type string and it is required. Okay, so next एक mongoose model create करेंगे और इसके अंदर एक the convention is कि आप जो आपके मॉडल का नाम है वो टाइटल केस में पास करवाएं, और जब MongoDB इसको रीड करेगा तो it will convert it to the lower case और एक s add कर देगा, तो MongoDB के अंदर ही आपको शूज दिखेगा। ठीक है, और सेकंड जो पैरामीटर है mongoose.model के लिए वो होता है जो हमने स्कीमा क्रिएट किया है। फाइनली एक्सपोर्ट कर देंगे। ठीक है, सेव it and इस फाइल को हम क्लोज कर सकते हैं। ना वो हमारा मॉडल बन गया है। मॉडल बनने के बाद जो नेक्स्ट थिंग आती है that is controller. तो मैं एक कंट्रोलर फाइल बना लेता हूँ and let's call it shoe controller.js। ठीक है, shoe controller.js के अंदर सबसे पहले क्रिएट किया है हम उसको रिक्वायर कर लेंगे, और यहाँ पे एक मेथड बनाते हैं जिसका नाम होगा get shoes। ये मेथड बेसिकली हमें जितने भी डेटाबेस के अंदर हमारे शूज होंगे वो सारे शूज फेच करके ला के देगा। तो यहाँ पे हमारे पास रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स रहता है। To get all the shoes मैं यहाँ पे लिखूंगा const shoes is equal to await shoe dot find। ये क्योंकि this shoe dot find एक एसिंक्रोनस ऑपरेशन है, ये थोड़ा टाइम लेता है डेटाबेस से सारा डेटा बुलाने के लिए, तो हमने यहाँ पे अवेट का यूज़ किया है। और क्योंकि we are using await here, this function should be async। ठीक है, अब जैसे ही हमारे पास डेटाबेस से सारे शूज फेच होके आ जाएंगे, we can send it back to the frontend using this method response.json। ठीक है, और फाइनली हम इस फंक्शन को एक्सपोर्ट कर सकते हैं, get shoes is equal to get shoes। Model ready है, कंट्रोलर रेडी है। Next will go to the routes। यहाँ पे एक नई फाइल बनाते हैं जिसका नाम होगा shoe route.js। इस फाइल के अंदर सबसे पहले I will require express एंड एक राउटर क्रिएट कर लेंगे। ठीक है, राउटर क्रिएट करने के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा router.get, क्योंकि हमारी जो ये गेट शूज कंट्रोलर हमने बनाया है वो एक गेट API होगी। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया router.get और इसका जो एंड पॉइंट होगा /शूज। ठीक है, और इस गेट router.get को हमने API का एंड पॉइंट पास करवा दिया। और सेकंड थिंग जो इसकी चाहिए होती है that is the controller. तो कंट्रोलर का नाम हमारा था get shoes, and let's also quickly import this get shoes controller here. ठीक है, और फाइनली हम इंपोर्ट कर सकते हैं। Now our controller is ready, our model is ready, our route is ready. We'll go to the server.js और यहाँ पे I'm going to write app.use /API और यहाँ पे पास करवा देंगे shoe route, and to use shoe route we need to import it. Okay, there is some error. It should be app, not API. Let's save it. Now it is working. So अब हमने API तो क्रिएट कर ली है, पर इसको कॉल करने के लिए हमारे पास टू ऑप्शंस हैं। One is the Postman and another जो मैं इस ट्यूटोरियल में यूज करने वाला हूँ that is a VS Code extension. It's called REST client. So this is the extension I'm going to use in this tutorial. और इस एक्सटेंशन को यूज करने के लिए मैं एक फाइल क्रिएट कर रहा हूँ requests.rest। ठीक है, और हमारी सबसे पहली API that is a get API। ठीक है, अब हम इस पे सेंड रिक्वेस्ट क्लिक कर सकते हैं और it is 200, it means it was successful and it is returning an empty array। क्योंकि empty array इसलिए दे रहा है क्योंकि हमारे पास हमने अभी तक कोई शू क्रिएट ही नहीं किया है। Let's create a new API to create the shoes so that हमें यहाँ पे empty array ना दिखे, हमें यहाँ पे हमारे जो क्रिएटेड शूज हैं वो दिखे। नाउ अब एक नई API create करने के लिए since we have the model already there, तो हम डायरेक्टली जाएंगे हमारे सेकंड स्टेप में which is to create a controller. ठीक है, कंट्रोलर क्रिएट करने के लिए I am going to, okay let me make it bigger. यहाँ पे एक मेथड बनाएंगे क्रिएट शू। ठीक है, इसके अंदर भी रिक्वेस्ट होगी और रिस्पॉन्स होगा, और यहाँ पे अब जो शू को क्रिएट करने के लिए वैल्यूज है that is title, price and image, वो तो हमें frontend से आएगी, राइट। तो frontend से वो वैल्यू रीड करने के लिए We can write here title, price, image is equal to request dot body. अभी जो request dot body है इसके अंदर frontend से जो भी हमारे पास json आता है वो सारा इसके अंदर रहता है, ठीक है। और हमने डिस्ट्रक्चर करके ये तीनों वैल्यूज यहाँ से उठा ली। Now we have the values, we can create a new shoe, correct? For that I'm going to write new shoe. ये आपका मॉडल है और if you remember model के अंदर टाइटल, प्राइस एंड इमेज ये तीनों प्रॉपर्टीज रिक्वायर्ड है जो हमें पास करनी पड़ेगी। सो इस ऑब्जेक्ट के अंदर हम ये तीनों वैल्यूज को पास करवा देंगे, टाइटल, प्राइस एंड इमेज, ठीक है। उसके बाद once our new shoe is there, हम इसको सेव करवा सकते हैं और जो सेव्ड डेटा होगा, जो लेटेस्ट शू हमने क्रिएट किया है यहाँ पे, वो हम Backend को सेंड कर देंगे यूजिंग request.json, ठीक है। और let's move it down and export. Okay, save कर लिया इसको। अब हमारे पास कंट्रोलर भी हो गया और नेक्स्ट हम जाएंगे राउट्स के अंदर। राउट्स के अंदर हमारे पास सबसे पहले हम इसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे जो हमने अपना नया कंट्रोलर एक बनाया है जिसका नाम हमने दिया था क्रिएट शू, और ये पोस्ट API होने वाली है। तो we will write router dot post और इसका जो एंड पॉइंट होगा शू स्लैश न्यू और यहाँ पे पास कर देंगे क्रिएट शू, ठीक है। With that our second API to create a new shoe is also ready. अब हम इस API को जो हमने नई API बनाई है, इस API को भी एक बार क्विकली टेस्ट कर लेते हैं। Since this is a post request, it needs a request body. So let me quickly get the request body. ठीक है, we are passing title, price and image here. अब now ये जो data है, this is a JSON. To tell this to the API that this is a JSON data, एक content type pass करवाना होता है। Save it. Next, send request, and it has created a new shoe in the MongoDB database. Okay, these three values हमने पास करी थी और ये जो अंडरस्कोर ID है ये MongoDB ने क्रिएट करी है। तो हमारी दो APIs ready हैं। अब हम क्रिएट करेंगे एक नई API। अब मैं एक नया मेथड बनाऊंगा, delete shoe, and it's a async method. अब शू डिलीट करने के लिए I am going to write shoe dot find by ID and delete, ठीक है। और डिलीट करने के लिए शू को हमें शू की ID चाहिए। That ID we can get from the request. So in the response we get the JSON data and in the request we get the data from our URL, ठीक है। URL के अंदर जो पैरामीटर्स होते हैं तो request dot params dot ID, ठीक है। अब ये जो मेथड है फाइंड बाय आईडी, ये एक async method है, तो we'll use await, और this method also returns the deleted shoe. So हम उसको यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं, deleted shoe is equals to this, ठीक है। नाउ ये जो शू डिलीट हुआ है, that shoe we can send to the front end by using response.json, और यहाँ पे let's export the newly created delete shoe controller. So now the delete shoe controller is also ready. इसके बाद हम जाएंगे shoe route पे और यहाँ पे एक नया राउटर क्रिएट करते हैं, router dot delete, और इसका एंड पॉइंट होगा shoe slash delete slash colon ID। इस कोलन आईडी के बारे में we will talk in a while. और यहाँ पे सबसे पहले हम इसको इंपोर्ट कर लेते हैं जो हमारा नया कंट्रोलर हमने बनाया था, डिलीट शू, और यहाँ पे पास करवा देते हैं delete shoe. This colon ID we will get from the front end. जब यूजर किसी शू को डिलीट करेगा तो उस शू की आईडी उठा के हम इस डिलीट रिक्वेस्ट के साथ भेज देंगे, और ये जो कॉलन आईडी है वो हम यूज कर लेंगे हमारे शू कंट्रोलर के अंदर बाय यूजिंग request.params.id, ठीक है। With that our delete API is also ready, let's call it. अब शू को डिलीट करने के लिए हमें उस शू की आईडी पास करवानी पड़ेगी। उस आईडी को गेट करने के लिए सबसे पहले हम जो हमारी शूज़ की गेट एपीआई उसको कॉल करवाते हैं। यहाँ पे you can see we have one shoe, so इसकी आईडी कॉपी करके यहाँ पेस्ट करवा देते हैं। तो अब जब हम इसको सेंड रिक्वेस्ट हिट करेंगे तो ये डिलीट हो जाना चाहिए, ठीक है। If I click send request, so it was 200 and it has returned us the deleted shoe, ठीक है। अब चेक करने के लिए कि ये डिलीट हुआ कि नहीं हुआ, मैं फिर से एक बार जो मेरी गेट शूज वाली एपीआई है उसको हिट करूंगा and you can see it is an empty array. It means this shoe has been deleted, ठीक है। Next we are going to create the update API. For that सबसे पहले हम जाएंगे शू कंट्रोलर के अंदर और यहाँ पे मैं एक मेथड बनाने वाला हूँ, const update shoe, इस रिस्पॉन्स रहेगी और ये एक async method है, ठीक है। अब शू को अपडेट करने के लिए हमें जो न्यू वैल्यूज है, जो हमारी frontend से वैल्यूज आ रही है वो हमें चाहिए, राइट। सो frontend से वैल्यूज रीड करने के लिए we have request dot body, ठीक है। अब इस बॉडी के अंदर से we can destructure the required things. So we have title, price and image.
ठीक है, now शू को अपडेट करने के लिए सबसे पहले हमें ये फाइंड करना पड़ेगा कि किस शू को अपडेट करना है, क्योंकि हमारे पास डेटाबेस में we can have multiple shoes, right. तो सबसे पहले हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा कि किस शू को हमें अपडेट करना है, राइट। उसके लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा shoe dot find by ID, और ID है we can get it from the request dot params dot ID। ठीक है, जैसे यहाँ पे गेट करी थी request dot params ID, similarly यहाँ पे भी गेट कर सकते हैं। अब जैसे ही सबसे पहले तो ये जो फाइंड बाय आईडी है, this is a async operation, so I am going to write await here. क्या होगा, जैसे ही ये फाइंड कर लेगा शू को with that ID, it will return that. ठीक है, तो हम इसको एक नया एक कॉन्स्टेंट बना लेते हैं मैच्ड शू। ठीक है, इस मैच शू के अंदर जो भी शू मैच होगा आउट ऑफ मल्टीपल शूज वो इसके अंदर स्टोर हो जाएगा। की वैल्यूज को अपडेट करवा सकते हैं। सो सबसे पहले आएगा matched shoe dot title is equal to this title जो हमें frontend से आया है। ठीक है, सिमिलरली हम अपडेट करवा सकते हैं प्राइस को, जो प्राइस हमारा frontend से आया है उसको, और इमेज को। ठीक है, now these things are updated. अब we can save the matched shoe and finally we can return the updated shoe. ठीक है, and we can export it. So exports dot get shoe is equal to update shoe. Next we are going to the shoe route. एक और राउट क्रिएट करेंगे to update the shoe. Endpoint रहेगा shoe slash update colon ID, और जो हमने न्यूली क्रिएट किया है अपना कंट्रोलर अपडेट शू, उसको इंपोर्ट कर लेंगे और we will pass that here. ठीक है, this colon ID same logic रहेगा जो डिलीट शू में था। We will pass that ID, we will get this ID from the frontend, और जैसे ही हमें ये आईडी frontend से मिल जाएगी हमारे शू कंट्रोलर के अंदर we will use it. ठीक है, let's save the shoe route. With that our update API is also ready. तो चलिए इस API को भी टेस्ट कर लेते हैं। अब किसी शू को अपडेट करने के लिए we need a shoe ID, लेकिन हमारे पास अभी कोई शू क्रिएटेड है नहीं, तो first let's create the shoe and we have the ID now. This ID we can pass here and Now to update the values, let me copy this and paste it here. और पहले let's say it was $60, now it is $70 and it is Pepper 2. So these are the updated values. And since this is of type JSON, we need to pass the content type JSON as well. ठीक है, इतना करने के बाद let's click send request and it is successful. And you can see the latest price is 70 and it is called Vapor 2. With that, our all four APIs are done. So these four APIs represents the MongoDB CRUD operations. C stands for create. So this API is to use the create the shoes. That is for the C. Then we have the R, which stands for read. To get all the values, we are reading the data from the MongoDB. And then we have update. So this is API used for update. And then at the last, we have the delete API. Our backend is done. We can close the folder and now let's focus on the frontend side. के लिए मैं एक नया terminal open करके will navigate to the frontend folder. Okay, here I'm gonna run npx create react app dot. ये command frontend folder के अंदर एक नई react application create कर देगा। Okay, so now React application create हो गई है and if I open the frontend folder, it has the package of JSON file. And अब मैं दो और dependencies install करने वाला हूँ। One is Axios to call the APIs and दूसरी dependency है React Router DOM. Let's wait for some time. This is installed and React Router DOM version 6 is also installed. ठीक है, after that source folder में जाएंगे और यहाँ पे I will delete some code जो कि हमें नहीं चाहिए। So I'm going to delete app.css, app.js के अंदर I'm going to delete all this and सिर्फ div जिसकी class name app है वो रखेंगे। This logo import delete कर सकते हैं, app.css भी delete कर सकते हैं। App.test is not required, so let's delete it. Index.css is also not required, let's delete it. Index.js, we can delete this and this, save it. Now index.css does not exist, so let's delete this as well. Logo is not required, this is not required, and set price is not required. So let's delete these files as well. React app, उसको हम wrap करेंगे browser router के अंदर so that we can use the React routing. Okay, उसके लिए मैं यहाँ पे import करूँगा browser router from React router DOM और ये जो ऐप है इसको हम रैप कर देंगे ब्राउजर राउटर के अंदर।
Index.js को क्लोज कर सकते हैं। उसके बाद एप्लीकेशन के अंदर तीन कंपोनेंट्स होंगे, एक nav बार, एक होम पेज और एक जो ऐड टू न्यू शूज वाला फॉर्म है। तो first of all I am going to create a new component called navbar.js। एक हम क्रिएट करेंगे home.js और एक होगा form.js। So let's go to the RAFCE, press tab, create a new function called navbar for me, and यहाँ पे let's delete this div, and since it's a navbar, हम यहाँ पे nav use करने वाले हैं। This nav is a semantic tag from HTML। इससे ब्राउजर को पता चल जाता है कि this is the nav bar area, and inside the nav bar I'm going to create two items. So for that पहले import कर लेते हैं nav link from React Router DOM, और यहाँ पे पहला जो लिंक होगा वो होगा होम पेज के लिए, एंड यहाँ पे हम अपनी एप्लीकेशन का नाम लिख देंगे नाइकी, एंड जो दूसरा लिंक होगा that is to add the new shoes. Okay, so with that navbar React code is done. Let's add the CSS code for navbar. Navbar dot modules dot css, and यहाँ पे मैं navbar dot cs navbar की css यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। And this is the CSS. We have nav, then the a tag, then the hover, active class, after and before. Okay, that's the CSS for navbar. Let's close it and let's import the navbar module here. Okay, with that navbar complete हो चुकी है, navbar close कर सकते हैं। Next we are going to create the home page. उसके लिए home page में जाते हैं RAFCE, और ये सेम चीज जो है मैं करूँगा फॉर्म के अंदर RAFCE। Now हमारे पास दो कंपोनेंट्स बन गए, एक होम के लिए और एक फॉर्म के लिए। तो सबसे पहले हम चले जाते हैं app.js में और यहाँ पे we will create the routes. उसके लिए सबसे पहले import the React and React Router DOM से we will import routes, route, a smaller o and a link. ठीक है, और रिटर्न मेथड के अंदर जो है वो आएगा एक तो routes By the way, this is the new syntax with the React Router 6 to write the route. हमारे पास जो है दो राउट्स हैं, तो let me replicate it. और ये राउट जो है एक प्रॉपर्टी लेता है पाथ, जो कि हमारी रहेगी होम पेज के लिए स्लैश, और जो एलिमेंट होगा that would be home as JSX। और ये होम जो है हम यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे, import home from dot home. Similarly जो दूसरा राउट है वो उसका पाथ होगा पाथ स्लैश ऐड, और इसका जो एलिमेंट है वो होगा फॉर्म एज JSX। और यहाँ पे फॉर्म को भी क्विकली इंपोर्ट कर लेते हैं, फॉर्म फ्रॉम फॉर्म। ओके, इन दो राउट्स के साथ साथ यहाँ पे एक और राउट होने वाला है जो कि होगा to update the shoes. So जब हम नया शू ऐड करेंगे तो URL will be slash add, लेकिन जब शू को अपडेट करेंगे तो it will be slash add slash colon ID। ठीक है, दोनों ही केसेस में चाहे ऐड कर रहे हो चाहे अपडेट कर रहे हो, सेम फॉर्म को यूज करेंगे, सेम फॉर्म को रीयूज करेंगे। That's why we have added this colon ID here. ठीक है, apart from that we have also created the navbar, right? And navbar जो है वो यूजर को हमेशा दिखेगी। It does not matter कि यूजर होम पेज पे है या फॉर्म पेज पे है। तो हमेशा दिखाने के लिए navbar को we will add the navbar outside of the routes. ठीक है, and now it has multiple child, so let's wrap it into a React fragment and save it. Where this link is not required here, let's delete it. That app JS is also done. Next, let's go to the home page. There, after that, let's create our state. Initial value इसकी null रहेगी और ये जो state है ये store करेगी shoes from the database. And now to get the shoes from the database, एक method लिख लेते हैं, use effect and empty array जो है इसकी dependency रहेगी, which means इसके अंदर जो भी logic रहेगा use effect के अंदर वो एक ही बार कॉल होगा on component did mount, जब component mount हो जाएगा। यहाँ पे let's call the API axios dot get से हमें हमारे शूज़ जो भी एडिट किए होंगे डेटाबेस में वो सारे के सारे शूज़ यहाँ से मिल जाएंगे। और जैसे ही ये डेटा API से आता है हम उसको सेट करवा देंगे in this shoes variable, ठीक है। और if there is some error we will just catch that and print it. Okay, here it should be response dot data. ठीक है, ये यूज इफेक्ट हो गया। उसके बाद let's go to the return method. Here I'm going to create a div, class name wrapper, and let's close the div. This div सबसे पहले हम चेक करेंगे कि if shoes are there then shoes dot map shoe. Now basically we are looping over all the shoes which we are getting from the database. उसके बाद यहाँ पे एक div create करते हैं with the class name of container. Inside the container, the core div. Let me quickly write JSX for you. So this is the JSX done. We have a wrapper div. Then we are checking अगर shoes होंगे तभी ये चीज़ execute होगी, otherwise ये execute ही नहीं होगी। और we have a container div, then a card div, then a image box, and यहाँ पे हम image pass करवा रहे हैं shoe.image. There is a content box जहाँ पे shoe का title दिखेगा, and there is a it's called size, actually it should be called price. And यहाँ पे we are just using the shoe.price with a dollar. Okay, so it will be displayed like $12. Okay, और उसके बाद we have the actions and we have two actions. One, एक तो है update करने के लिए और एक है delete करने के लिए। ठीक है, अपडेट करने के लिए you can see we have used link, जिसके अंदर हमने पास करवाया है /add/dynamic shoe ID. So if you remember from our backend request.js to update the shoe, यहाँ पे एक शू की आईडी पास करवानी पड़ती है तभी वो शू अपडेट हो पाएगा, राइट। तो वो शू आईडी Backend को यहाँ से मिलेगी। इस स्टेट के अंदर ये react राउटर वर्जन 6 का फीचर है कि आप यहाँ पे लिंक के अंदर स्टेट पास करवा सकते हो, और this shoe is the object जिसके अंदर ये सारी वैल्यूज प्रेजेंट है, शू की इमेज, शू का प्राइस और शू का टाइटल। ठीक है, Next we have another link that is for delete. So अब delete का logic लिख लेते हैं, and to write the delete logic, first of all I'm going to write a on click method, or let's call the method delete shoe. Or if you remember from the request dot or if you remember from the backend, delete करने के लिए भी shoe की ID required होती है, तो we will pass the shoe ID here. ठीक है, now let's write this method const delete shoe, and यहाँ पे इसको मिल जाएगी shoe ID. अब API call कर सकते हैं delete की, तो we will write axios.delete and ये हमारा endpoint है delete करने के लिए, and we are passing the shoe ID to it. ठीक है, now axios returns a promise, तो यहाँ पे we'll get the response, and ये जो response होगा वो हमें return करेगा क्या, जो shoe हमारा delete हो चुका है। So if you remember from our back end and go to the shoe controller, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो delete करता है deleted shoe, right. तो इस रिस्पॉन्स के अंदर हमारे पास वो डिलीटेड शू होगा। सो ये रिस्पॉन्स मिलने के बाद हमारे पास जो एग्जिस्टिंग शूज़ हैं ऑलरेडी, उस पे से हम जो डिलीटेड शू है उसको हटा देंगे, राइट, उसको फिल्टर आउट कर देंगे। सो फिल्टर आउट that लिखूंगा shoes dot filter shoe shoe dot underscore ID is not equal to जो रिस्पॉन्स आया है, रिस्पॉन्स का जो डेटा है उसकी जो आईडी है, मतलब जो डिलीटेड शू की आईडी है that should not match with the existing shoes. By doing this we can filter out the deleted shoes. और यहाँ पे if there is some error we will just print that. That is the logic for deleting the shoe. Okay, with that our home page is also done. Next हमारे पास है form. Okay, we forgot to add the CSS for home page, so let's quickly add that. Home.modules.css, and let me get the CSS for it. Paste it here. So you can see this CSS is a bit tricky.
This has container, this has image box, card, hover, this has some transitions and all. That's why the home page looks so beautiful, because it has so many transitions and all. Okay, let's save it and close it and go back to the form. Create that mechanism जिससे हमें ये पता चल जाए कि यूजर शू को ऐड कर रहा है या फिर क्रिएट कर रहा है। ठीक है, तो वो क्रिएट करने के लिए हमारे पास अगर if you remember from the project demo, आप URL में देख सकते हो कि अगर URL में ID present है शू की, इसका मतलब user is updating the shoe, और अगर ID present नहीं है it means user is adding the shoe. ठीक है, तो वो ID gate करने के लिए we can use params, call कर सकते हैं इसको, and dot ID and const एक वेरिएबल बना लेते हैं शू ID from URL। ठीक है, अगर ये ID present हुई इसका मतलब यूजर अपडेट कर रहा है, नहीं तो यूजर ऐड कर रहा है। Now if you remember from the home, हमने इस जो ऐड स्लैश ID वाला जो लिंक है इसको एक स्टेट पास करवाई थी जिसके अंदर ये शू ऑब्जेक्ट है, राइट। तो अब we will read the data from that shoe object. Price image is equal to use location dot state. ठीक है, and due to some reason if the data is not there, we will use the empty object so that हमें कोई एरर ना दिखे। And now एक और वेरिएबल बनाते हैं इनिशियल वैल्यूज, और इसके अंदर हमारा रहेगा टाइटल, प्राइस एंड इमेज। ठीक है, अब let's create some states to state. अब जो इसकी इनिशियल वैल्यू होगी वो रहेगी इनिशियल वैल्यूज। ये तीनों चीज़ें जब प्रेजेंट होंगी फॉर्म के अंदर तभी सबमिट क्लिकेबल होगा, अदरवाइज क्लिकेबल नहीं होगा। ठीक है, now let's create the JSX। हमने हमारा पहला इनपुट फॉर टाइटल क्रिएट कर लिया है। सिमिलरली एक होगा फॉर प्राइस एंड एक होगा फॉर इमेज। ठीक है, तो यहाँ पे we can write one for price and value इसकी उठेगी फॉर्म फील्ड्स डॉट प्राइस से, और एक होगा नेम इमेज और इसकी वैल्यू उठेगी डॉट इमेज से। ठीक है, नाउ ये जो इनपुट फील्ड्स हैं इनको एक ऑन चेंज हैंडलर चाहिए जो कि whenever user enters the value which can update the value in this form fields, right. जो हमने सेट फॉर्म फील्ड्स बनाया है इसको भी तो कॉल करना है to get the values whatever the user has entered. तो उसके लिए let's create ऑन चेंज हैंडलर, नाम दे देते हैं update form fields. Form fields, this method को फॉर्म फील्ड्स को अपडेट करने के लिए दो चीज़ें चाहिए। एक तो फॉर्म फील्ड का नाम, भाई कौन सा फील्ड अपडेट करना है, और वैल्यू तो यूजर ने टाइप करी है वो वैल्यू, राइट। दो चीज़ें इसको चाहिएगी। और first thing I am going to do is const updated values, ये हमारी हो जाएगी जो भी एग्जिस्टिंग वैल्यू है फॉर्म फील्ड्स की वैसी वैसी पड़ी रहेगी, और जो भी फील्ड का नेम है उसको अपडेट करते हैं जो भी अपडेट हुआ है विद वैल्यू जो कि यूजर ने एंटर करी है, ठीक है। एंड now ये वैल्यूज अपडेट हो जाएंगी, update values, we can write set form fields updated values, ठीक है। अब ये जो ऑन चेंज हैंडलर है हमारा, जो अपडेट फॉर्म फील्ड्स है, इसको we can pass to these three inputs, ठीक है। तो I am going write on change, और यहाँ पे इन तीनों को एक इवेंट मिलेगा we can use, and here we can call the update form fields. And सबसे पहले इसको चाहिए होता है नेम, तो e dot target dot name, and एक इसको चाहिए होता है e dot target dot value, ठीक है। तो this is our update form fields. ये नेम पास करवा दिया और ये जो है वैल्यू पास करवा दी। और नेक्स्ट हमें इन तीनों इनपुट्स के लिए लेबल भी चाहिए, राइट। सो सबसे पहले लेबल डालते हैं टाइटल का, then here label आएगा किसका, प्राइस का, और इसके नीचे लेबल आएगा फॉर the image. तो अब हमारे तीनों input fields are ready. Now we need a submit button. Now जो ऑन क्लिक मेथड होगा इसका, let's create that on click method, और यहाँ पे I am going to write submit form. अब फॉर्म सबमिट करते टाइम हमारे पास दो कंडीशंस हैं। One is user is adding a new shoe, और दूसरा है user is updating the shoe. ठीक है, दोनों ही कामों के लिए हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट APIs हैं। अब ये चेक करने के लिए यूजर अपडेट कर रहा है कि add, we have this shoe ID from URL variable, ये हम यहाँ पे पास करवा सकते हैं। अब अगर ये वैल्यू ट्रू होगी shoe ID from user, shoe ID from URL, it means user is updating the shoe. ठीक है, और अगर ये फॉल्स हुआ इसका मतलब user is adding a new shoe. Right. Now to update the shoe मैं लिखूंगा axios.post। इस एंड पॉइंट के साथ साथ json data भी लेती है। सो उस json data के लिए we will pass this form fields, because इस फॉर्म फील्ड्स के अंदर टाइटल, प्राइस एंड इमेज तीनों ही चीजें प्रेजेंट हैं। Now what if user is adding the shoe, उसके लिए axios.post और यहाँ पे ये एंड पॉइंट पास करवा दिया शू को ऐड करने वाला, और ऐड करने के लिए भी we need the form fields, और ये जो प्रॉमिस है इसका मैं ऊपर वाले से कॉपी कर लूंगा। Then अगर सब कुछ सही रहा तो will print rest of data, otherwise will print the error. ठीक है, let's submit it. And अब जो हमारा सबमिट फॉर्म मेथड है we can use it here, और ये जो मैंने ऊपर एक वेरिएबल बनाया था इस सबमिट क्लिकेबल, इसका यूज अब होगा। तो ये जो सबमिट मेथड है ये मैं तभी कॉल करना चाहता हूँ जब मेरा सबमिट क्लिकेबल है, which means जब यूजर ने तीनों वैल्यूज प्राइस, इमेज और टाइटल, जब तीनों वैल्यूज डाल दी हैं तभी सबमिट फॉर्म क्लिक हो, अदरवाइज ये क्लिक ही ना हो। form.css add कर लेते हैं, form.modules.css, and let me get the css. इसकी css है, we have the login box, then we have the h2, user box is there, input tags are there, label is there, and then there are some focus and hover state. ठीक है, and then we have some span and we are checking the nth child here. Let's save that. So with that, our home is ready, our form is ready, navbar is ready, and the app.js is ready. I think we are in a position to run the application. So let's see frontend, and यहाँ पे लिख देंगे npm start. It has some error, navbar is not defined in the app.js. So let's go and fix that. The app.js navbar, okay, we forgot to import it, so let's import it now.
Save it. Okay, so this looks like this, which is pretty ugly. I think we have forgot to import the CSS for home. So let's import the CSS for home first. Home.modules.css, and let's quickly check for the form as well. Okay, we have forgot to import the CSS for form as well. So let's import the CSS for it. यहाँ पे modules.css and save. Now let's go back to the application. Okay, now we can see this is a bit off. Let's fix that. I found the problem actually is a div है user box. ये actually wrap करेगा हर एक input element को। As of now हमने इस user box को wrap करवा दिया है all three input elements को। ठीक है, so let's wrap each input element with the user box div. Let me quickly do that. If I go to home page, home page के CSS में भी एक issue है actually. So this content box should wrap all these things, लेकिन हमने इस content box को जो है यहीं पे क्लिक कर दिया है, तो इसको यहाँ से हटा के we will add it at the end. With that, अपने CSS के सारे इशू फिक्स हो जाने चाहिए। Let's go back to the application. Okay, so now our application is working. We have one shoe here. Let's try to update it. ये वैल्यू यहाँ पे आ गई और we can see the shoe ID here. Let's say the price has increased to $80. Submit it, go back to home page, and you can see the latest price is 80. Okay, let's add a new shoe and submit it. Let's go to the home page. यहाँ पे you can see we have the Lee Worn shoe added. So our update is working and add is working. So now let's try delete. If I click delete, it's not working. So let's go to the VS Code and try to fix the issue with that. We have delete shoe here. Actually, it should be HTTP, not HTTPS. So let's try to delete it now. If I click delete and refresh the page, it goes away. ठीक है, लेकिन ये instantly delete होना चाहिए था. So for that, let's go to the VS Code. और यहाँ पे if you see in the delete shoe, हम shoes को filter तो कर रहे हैं, लेकिन we are never setting the updated shoes. ठीक है, तो उसके लिए यहाँ पे set shoe करना पड़ेगा, ताकि इससे क्या हो, जैसे ही shoe delete हो ये लॉजिक उसको फिल्टर आउट कर दे और set shoes जो है लेटेस्ट शूज को, लेटेस्ट कलेक्शन ऑफ शूज को सेट कर देगा। और जैसे ही हमारी स्टेट अपडेट होगी Re-render हो जाएगा and we do not need to refresh it, ठीक है, and it will be deleted instantly. So अगर मैं इसको यहाँ से डिलीट करता हूँ, see it's gone instantly, ठीक है। So with that, delete is working, update is working, add is working, and we were able to fetch all the data from the database. So our all CRUD operations are working properly. So that's it guys for this video.